राइट joule's law, ये एक लाइन है जिस लाइन पे से आपको पूरा का पूरा रिलेशन मिल जाएगा हीट एनर्जी और इलेक्ट्रिकल एनर्जी के बीच में। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आज के इस वीडियो में। इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं Joule's law, heating effect of electric current. तो जल्दी से शुरुआत करते हैं और देखते हैं क्या खास है आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज का ये जो वीडियो है उससे आपको फ़ायदे की बात क्या है, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको आज जानने को मिलेगा कि क्या फ़ायदा है और क्या नुकसान है heating effect of electric current का। उसके बाद joule's law का animation है वो मैं आपको अच्छे से डिटेल में दिखाऊंगा और समझाऊंगा कि भी एग्जैक्टली हीट प्रोड्यूस कैसे होती है। उसके बाद हम देखेंगे कि भाई ये जो टॉपिक है उस टॉपिक पे से exam में किस तरीके के questions आ सकते हैं आपको। और इससे पहले मैं आपको ये भी बताऊंगा कि भाई joule's law का जो इक्वेशन है उसको डिराइव कैसे कर सकते हैं। तो ये बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके लिए इस वीडियो में आज आने वाली हैं। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि किस किस्म से आपको questions है वो exam में पूछे जा सकते हैं इस टॉपिक पे बेस्ड। और उसके बाद होगा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, ट्रिक टू रिमेंबर, क्या आसान ट्रिक है इस जूल्स को याद रखने के लिए। और उसके बाद का सेक्शन होगा probability, इस क्वेश्चन की exam में पूछे जाने की क्या probability है। और अंत में होगा question for you का सेक्शन, जिसमें मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगा और आपको मुझे उसका आंसर देना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बताऊं कि भाई ये जानना क्यों ज़रूरी है कि heating effect of electric current वो होती क्या चीज़ है, electric current की वजह से कैसे हीट प्रोड्यूस होती है, क्यों प्रोड्यूस होती है। तो दोस्तों, ये जो heating effect of electric current है उसके कुछ फ़ायदे और कुछ नुकसान है। जैसे कि आपकी जो हैंडराइटिंग है वो बहुत ही ख़राब है तो उसका फ़ायदा भी है कि आपके अलावा कोई और पढ़ ही नहीं सकता और आप कुछ भी लिख सकते हो। लेकिन उसका क्या डिसएडवांटेज भी है कि कोई और पढ़ ही नहीं सकता। कुछ जमा नहीं, काफ़ी बुरा जोक था, है ना। कोई नहीं, उसको भूल जाते हैं, अपने टॉपिक पे आगे बढ़ते हैं। तो ये जो heating effect of electric current है उसके कुछ फ़ायदे हैं और कुछ नुकसान है। तो सबसे पहले अपन को इंटरेस्ट होता है फ़ायदा जानने में, तो पहले देखते हैं फ़ायदा। और उसका फ़ायदा ये है कि भाई इलेक्ट्रिकल वाटर हीटर है वो इसी प्रिंसिपल पे काम करता है। दूसरी चीज़ है इलेक्ट्रिकल आयरन है, वो भी इसी प्रिंसिपल पे काम करती है। उसके बाद है टोस्टर है, और ऐसी बहुत से इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट है जो heating effect of electric current के प्रिंसिपल पर ही वर्क करती है।
तो ये काफ़ी फ़ायदे की बात है ना। मान लीजिए अगर इलेक्ट्रिकल वाटर हीटर होता ही नहीं तो सुबह सुबह ठंडे पानी से नहाना पड़ता है ना। तो ऐसे बहुत सारे फ़ायदे हैं वो इस electric current की वजह से जो हीट प्रोड्यूस होती है उसके हमको मिलते हैं। तो अगर फ़ायदे हैं तो साथ में नुकसान भी तो होंगे। तो क्या-क्या डिसएडवांटेज होता है इस effect के, वो देखते हैं। सबसे पहले heating इन मोटर। मोटर सिर्फ मैं नहीं कहना चाहूँगा, लेकिन कोई भी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट, फैन है, मोटर है, ट्रांसफार्मर है और ऐसे बहुत सारे इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स जहाँ पर हमको ये effect बिल्कुल नहीं चाहिए। Heating इन कंडक्टर, हमारे जो ट्रांसमिशन लाइन में कंडक्टर होता है उसके अंदर Heating effect होता है। तो ऐसी बहुत सी जगह है, ऐसी बहुत सारी एप्लीकेशंस है, मेजोरिटी एप्लीकेशन ऐसी है कि जहाँ पर हमको ये effect नहीं चाहिए। तो ये जो heating effect of electric current है, इसके ये कुछ फ़ायदे और कुछ नुकसान हो गए। तो दोस्तों ये बेसिकली तो क्या रिलेशन है हीट एनर्जी और इलेक्ट्रिकल एनर्जी के बीच में, कैसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी में से हीट एनर्जी में कन्वर्जन होता है, किस अमाउंट से कन्वर्जन होता है, कौन-कौन सी क्वांटिटीज होती है जो इन दोनों के बीच के रिलेशन को एस्टैब्लिश करती है, यही सारे सवाल है वो हुए हमारे इस ज़बरदस्त इंसान को। और इन ज़बरदस्त इंसान का नाम है james prescott joule. ये जो भाई साहब है उनको ये सारे के सारे क्वेश्चन हुए कि भाई ये कैसे, कहाँ, क्यों, कब, कितनी अमाउंट से, किन किन फैक्टर से, ये सारे रिलेशंस हीट एनर्जी और इलेक्ट्रिकल एनर्जी को जोड़े रखते हैं या तो फिर कन्वर्जन में मदद रूप होते हैं। तो उन्होंने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए और इन सारे एक्सपेरिमेंट्स का 1842 के आसपास उनको कुछ निचोड़ मिला, कुछ तारण मिला। और वो जो उनका तारण था वो रिलेशन था इलेक्ट्रिकल एनर्जी और हीट एनर्जी के बीच का, कि भाई कैसे किस अमाउंट से इलेक्ट्रिकल एनर्जी हीट एनर्जी में कन्वर्ट होती है। तो दोस्तों ये चीज़ जाननी बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि भाई कैसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी हीट एनर्जी में कन्वर्ट होगी। ये चीज़ मैं आपके लिए आसान कर देता हूँ, वो आपको समझाता हूँ मैं इस animation के साथ। इस animation को ध्यान से समझिएगा। देखिए यहाँ पर कौन-कौन सी चीज़ आपके लिए अवेलेबल है। सबसे पहले ये है हमारा एक कंडक्टर। इस कंडक्टर के अंदर ये सारे एटम्स है और ये हमारा इलेक्ट्रॉन है। अब हम करेंगे क्या कि भाई इस कंडक्टर को कोई ना कोई potential देंगे ताकि इस इलेक्ट्रॉन का फ्लो शुरू हो जाए। जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन का फ्लो शुरू होगा तो होगा ऐसे कि इलेक्ट्रॉन आगे बढ़ेगा और एटम के साथ कॉलोजन होगा। जैसे ही एटम के साथ कॉलोजन होगा तो वहां पर हीट प्रोड्यूस होगी और इलेक्ट्रॉन आगे बढ़ता जाएगा, कॉलोजन होता जाएगा, हीट प्रोड्यूस होती जाएगी और कंडक्टर है वो गर्म होता जाएगा।
एक और बार ध्यान से इस animation को देखिएगा। मैं इस बार सिर्फ पॉइंट्स बोलते जाऊंगा और आपको उसको कनेक्ट करते जाना है, तो ध्यान से देखिएगा इस animation को दोबारा। इलेक्ट्रॉन का फ्लो, कोलाइजन, कोलाइजन से हीट प्रोड्यूस हुई और कंडक्टर गर्म हुआ। तो ये पूरा सीक्वेंस होता है। इस तरीके से इलेक्ट्रॉन के फ्लो की वजह से कंडक्टर के अंदर हीट प्रोड्यूस होती है और अगर इस फ्लो को हम चालू ही रखते हैं तो वो हीट प्रोड्यूस ही होती रहेगी, तो कंडक्टर है वो गर्म होता रहेगा। बेसिकली वो अपनी हीट को एटमॉस्फेयर में भी डिसिपेट करता रहता है ताकि उसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा ना बढ़ जाए। अगर इलेक्ट्रॉन फ्लो होते ही रहेंगे तो वो हीट प्रोड्यूस होती रहेगी। अगर मान लीजिए कि उस करंट के फ्लो को मैंने वहाँ पर स्टॉप कर दिया, तो जैसे ही स्टॉप किया तो वो कंडक्टर है वो धीरे-धीरे फिर से अपने रूम टेम्परेचर या तो नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाएगा। दोस्तों ये तो आपने देख लिया, लेकिन क्या आपको ये क्वेश्चन होता है कि अरे भाई ये तो बात ठीक है, लेकिन कितनी हीट प्रोड्यूस होगी वो किसके ऊपर डिपेंड करेगा? तो वो मैं आपको बताता हूँ अब कि भाई ये जो हीट प्रोड्यूस होती है वो किन फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करती है। तो ये जो फैक्टर्स है वो जो जूल साहब थे उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, तो एक्सपेरिमेंटली उनको इनके बीच कुछ रिलेशन मिला। तो सबसे पहला फैक्टर है हीट जो है वो उसमें से फ्लो होने वाले करंट के स्क्वायर टाइम्स प्रोपोर्शनल में होती है। दूसरा जो पॉइंट उनको मिला वो है हीट जो प्रोड्यूस होती है वो उस मटेरियल के रेजिस्टेंस के प्रोपोर्शनल होती है। और जो थर्ड पॉइंट उनको मिला वो मिला जो हीट है वो करंट फ्लो कितने समय तक होता है उस टाइम के प्रोपोर्शनल होती है। तो ये जो तीन फैक्टर है, इस तीन फैक्टर के ऊपर जो भी हीट प्रोड्यूस होती है वो डिपेंड करती है। अब हम क्या करते हैं कि भाई ये जो तीनों फैक्टर है उनको क्लब करते हैं। ये जो तीन फैक्टर है उन तीन फैक्टर को मिला के हम ये जानेंगे कि भाई क्या रिलेशन है हीट एनर्जी और इलेक्ट्रिकल एनर्जी के बीच। उससे पहले मैं यहाँ पर आपको ये पूरा एक सर्किट बना के दिखा देता हूँ। ये जो कंडक्टर है, इन कंडक्टर के इन दोनों पॉइंट के बीच हम लोग potential difference प्रोवाइड कर रहे हैं वी वोल्ट का।
तो अब हम क्या करने वाले हैं कि इन तीनों फैक्टर्स को क्लब करेंगे। हमारी जो हीट एनर्जी है वो प्रोपोर्शनल है करंट के स्क्वायर टाइम्स, रेजिस्टेंस और टाइम। अब अगर इसको प्रोपोर्शनलिटी साइन को रिमूव करके हम लिखें तो हम लिख सकते हैं H E is equal to I square R T. ये हमने एस आई सिस्टम में लिखा है और इसके अंदर इसका जो कांस्टेंट है उसका मैग्नीट्यूड वन होता है, इसीलिए उसको हमने यहाँ पर मेंशन नहीं किया है, जिसको मेजर किया जाता है जूल्स में। तो हीट एनर्जी कितनी प्रोड्यूस होगी? I square R T joules जितनी हीट एनर्जी प्रोड्यूस होगी। अब अगर आपको यही जो चीज़ है उसको कैलोरीज में लिखना है तो कैलोरीज में लिखने के लिए यहाँ पर आपको जूल का जो मैकेनिकल कांस्टेंट है उस मैकेनिकल कांस्टेंट को ऐड करना पड़ेगा और वो होगा one upon J into I square R T calories, इतनी हीट प्रोड्यूस होगी। सो बेसिकली ये इक्वेशन हुआ हीट एनर्जी और इलेक्ट्रिकल एनर्जी के बीच का रिलेशन। ये है हमारी हीट एनर्जी और ये दोनों टर्म्स है वो है हमारी इलेक्ट्रिकल टर्म्स। तो एक साइड हीट एनर्जी और दूसरी साइड इलेक्ट्रिकल टर्म्स, तो उनसे एस्टेब्लिश होता है हीट एनर्जी और इलेक्ट्रिकल एनर्जी के बीच का रिलेशन। तो ये तो हमने देख लिया कि भाई joule's law क्या है और उसका इक्वेशन क्या है, लेकिन इस इक्वेशन को मैं डिराइव कैसे करूं? अगर exam में आपको पूछा गया है कि भाई इस इक्वेशन को डिराइव कीजिए तो derivation कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूं। वैसे तो बेसिकली तो ये इक्वेशन जो है वो एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट थ्रू हमको मिला था, लेकिन फिर भी exam में ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो मैं आपको बताता हूं कि भाई कैसे इस इक्वेशन को हम डिराइव भी कर सकते हैं। इसका derivation शुरू होता है ऐसे, हीट एनर्जी। अब देखिए एनर्जी का इक्वेशन क्या होता है? एनर्जी का इक्वेशन होता है पावर इनटू टाइम, ठीक है। अब ये पावर इनटू टाइम इसका इक्वेशन है। अब पावर का इक्वेशन क्या होता है? पावर का इक्वेशन होता है Work done in particular time. तो ये हो गया पावर का इक्वेशन, हमने यहाँ पर पावर का इक्वेशन लिख दिया और ये टाइम। सो, हमारी जो एनर्जी है उसका इक्वेशन मिलता है work done divided by time multiply by time. अब देखिए ये जो वर्क डन है वो वर्क डन हो किसकी वजह से रहा है? वो हो रहा है यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन है उस इलेक्ट्रॉन के पास जो पोटेंशियल एनर्जी है उस पोटेंशियल एनर्जी की वजह से वो आगे बढ़ रहा है। तो उस पोटेंशियल की वजह से वो यहाँ पर जा रहा है, यहाँ पर जा रहा है, ऐसे ऐसे करके आगे बढ़ रहा है और उसके आगे बढ़ने की वजह से कॉलोजन हो रहा है और हीट प्रोड्यूस हो रही है और हमको वर्क होके मिल रहा है। तो बेसिकली यहाँ पर जो पोटेंशियल है वो रिस्पॉन्सिबल है वर्क होने के लिए। तो हम यहाँ पर इक्वेशन लिखे इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल का, तो वो इक्वेशन क्या होता है, V is equal to work done by charge. अगर इस चीज़ को आपको डिटेल में स्टडी करना है तो यहाँ पर ऊपर मैं लिंक दे रहा हूँ और नीचे भी डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रहा हूँ। ऊपर यहाँ पर कार्ड में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों वहाँ पर आप इस चीज़ को डिटेल में समझ सकते हैं animation के साथ। यहाँ पर मैं उतना टाइम नहीं लूँगा इसको समझाने के लिए। तो अब आगे बढ़ते हैं। तो ये जो वर्क डन है उसको अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ वर्क डन, तो वो हो जाएगा हमारा V into Q. तो ये जो वर्क डन है वो मैं अगर यहाँ पर रिप्लेस कर दूँ इस V और Q की वैल्यू को, तो मुझे क्या मिलेगा? तो मुझे मिलेगा V into Q, ये टाइम T और ये जो टाइम था T। अब आप ध्यान से देखिए यहाँ पर कुछ चीज़ आपको दिख रही है और वो चीज़ है ये Q और T। ये Q और T क्या होता है? Basically rate at which charge flows from one point to another point, उसको हम बोलते हैं electric current. अगर इसको डिटेल में जानना है तो उसका भी वीडियो मैं यहाँ पर ऊपर और नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रहा हूँ, तो आप डेफिनेटली वहाँ पर जाकर इसको सीख सकते हैं। इसको अगर मुझे I से रिप्लेस करना है, मैं यहाँ पर आपको लिख देता हूँ I का इक्वेशन, करंट का इक्वेशन क्या होता है? करंट का इक्वेशन होता है I is equal to Q by T। यहाँ पर हम उसको रिप्लेस करेंगे तो हमको मिलेगा V into I into T। So ये जो है वो एक हमारा बेसिक फॉर्म हो गया, heat energy is equal to V I into T। अब देखिए हमको इक्वेशन डिराइव करना है ये, यहाँ पर वोल्टेज की कोई क्वांटिटी नहीं है इक्वेशन में, लेकिन यहाँ पर है, तो हम उसको क्या करेंगे, रिप्लेस कर देंगे इन क्वांटिटी से, और वो हम कर सकते हैं Ohm's law की वजह से। अगर Ohm's law आपको अच्छे से डिटेल में सीखना है तो उसका भी लिंक मैंने नीचे दे रखा है, आप वहां पर जाकर उसको सीख सकते हैं। यहाँ पर मैं उसका इक्वेशन लिख देता हूं कि भाई V is equal to I into R।
इस इक्वेशन को हम यहाँ पर रिप्लेस करते हैं, V की जगह पर हम I R की वैल्यू को रिप्लेस करते हैं तो हमको मिलेगा V की जगह पर I R और ये I into T वैसा का वैसा ही। इसको अगर हम रीअरेंज कर रहे तो हीट एनर्जी हमारी बन जाएगी I square R into T. तो ये हो गया हमारा इक्वेशन जिसको हमें डिराइव करना था। दोस्तों यहाँ पर तो ये एक ही फॉर्म का इक्वेशन है मैंने दिया हुआ है, लेकिन इस इक्वेशन के मल्टीपल फॉर्म्स आपको मिल सकते हैं जो मैं आपको अभी लिख के दिखाता हूँ। सबसे पहला फॉर्म हमने देखा जो कि जूल साहब ने अपने एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट से निकाला था और वो है आई स्क्वायर आर टी। दूसरा एक फॉर्म है, हम यहाँ पर आई की जगह पर अगर v replace कर दे तो यहाँ पर दूसरा इक्वेशन बनेगा v square by r into T. उसके बाद एक और इक्वेशन आता है v into I into T और एक और इक्वेशन आएगा p into T. अब देखिए ये इक्वेशन कैसे आया ये हमने देख लिया। अब यहाँ से यहाँ ये इक्वेशन कैसे आया वो मैं आपको बताता हूँ। पहले हमने देखा था कि भाई Ohm's law की इक्वेशन के अंदर V is equal to I R हमको मिला है। ये जो V is equal to I R है उसमें हम I की वैल्यू V by R जो होती है वो यहाँ पर रिप्लेस कर दे तो वो वैल्यू हमको क्या मिल जाएगी, वो वैल्यू हमको मिलेगी V square by R square into R into T. अगर इस I की वैल्यू हमने यहाँ पर प्लेस कर दी तो हमको ये मिलेगा, ये R और ये एक R cancel हो जाएगा तो V square by R into T हमको ये इक्वेशन मिल जाएगा। दोस्तों ये जो इक्वेशन है यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ ये इक्वेशन नहीं आया है। हमने पहले ही देखा था कि भाई हम जो इस इक्वेशन को डिराइव कर रहे थे तो बीच में हमको ये इक्वेशन मिला था। अब यहाँ से यहाँ हम कैसे पहुँचे, तो ये एक इक्वेशन है कि भाई electrical power P is equal to V into I, तो V और I को हमने पावर से रिप्लेस कर दिया तो ये हमको इक्वेशन मिल गया। तो ये जो सारे के सारे इक्वेशन है वो सारे के सारे इक्वेशन हमको मिलते हैं जूल्स के अंदर। अगर यही इक्वेशन आपको कैलोरीज में चाहिए तो आपको लिखना पड़ेगा ऐसे one upon J into I square R T. दूसरा इक्वेशन बन जाएगा V square into T divided by J into R. तीसरा इक्वेशन बन जाएगा V I T divided by J. चौथा इक्वेशन बन जाएगा P into T divided by J. और ये जो J है वो J है जूल्स मैकेनिकल कांस्टेंट, और ये जो J है इस J की वैल्यू होती है 4.186 जूल पर कैलोरी।
तो ये इसका वैल्यू है। इसको आप यहाँ पर प्लेस करके इस हीट की एनर्जी को जूल्स में से कैलोरीज के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ तक हमने इसका derivation है वो देख लिया। अब मैं आगे आपको इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ, मगर उससे पहले अगर अब तक ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो एक लाइक they दीजिए। अगर आपको लगता है कि किसी के लिए ये यूज़फुल है तो उसको शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर आपने अब तक नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अब हम बढ़ते हैं हमारे आगे के सेक्शन की ओर, और, और वो है हमारा क्वेश्चन का सेक्शन। दोस्तों इस किस्म से क्वेश्चंस है वो आपको exam में पूछे जा सकते हैं, और ये सारे क्वेश्चंस मैंने गुजरात टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी यानी कि जीटीयू के नाम से फेमस यूनिवर्सिटी है, उस यूनिवर्सिटी के पेपर्स को देख के ये सारे क्वेश्चंस है वो निकाले हैं। Explain Joule's law of electrical heating, state Joule's law and its application, explain Joule's law, write Joule's law of electrical heating, ये सारे के सारे लॉस है। अब बात आती है इस क्वेश्चन का आंसर कैसे लिखे जाए। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं ये चीज़ आपको फटाफट बता देता हूँ। सबसे पहले आपको लिखना है स्टेटमेंट ऑफ joule's law, और वो क्या है, और वो है H is proportional to I square R और T। मतलब कि तीनों को इंडिविजुअली लिखना है, इन तीनों का स्टेटमेंट लिखना है और फिर इनको कंबाइन करके ये इक्वेशन आपको लिखना है। अगर आपको derivation पूछा गया है तो फिर नेक्स्ट स्टेप आएगा आपका derivation का, कि आपको ये डिराइव करना है, और डिराइव करने में कहाँ से शुरू करना है आपको, heat energy is equal to power into time का जो इक्वेशन है वहाँ से लेकर heat energy is equal to I square R T जो हमने अभी अभी रिलेशन डेवलप किया, डिराइव किया, वहाँ तक लेकर जाना है। इसके बाद का हमारा सेक्शन है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट और यूजफुल सेक्शन है, ट्रिक टू रिमेंबर। दोस्तों मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा कि जो ट्रिक छुपा होगा क्वेश्चन में, और क्वेश्चन तो डेफिनेटली आपको पेपर में लिखा ही मिलेगा, तो क्वेश्चन में से ही आपको कैसे आंसर पता चल जाएगा ये मैं आपको बताता हूं। और वो हमारा ट्रिक है राइट joule's law. ये एक लाइन है जिस लाइन पे से आपको पूरा का पूरा रिलेशन मिल जाएगा हीट एनर्जी और इलेक्ट्रिकल एनर्जी के बीच में। तो ये एक लाइन अगर याद रख ली तो पूरा आंसर आपको पता चल जाएगा। कैसे, वो मैं दिखाता हूं आपको। आर रिप्रेजेंट करता है रेजिस्टेंस को, I रिप्रेजेंट करता है करंट के स्क्वायर को, और टी रिप्रेजेंट करता है टाइम को। माना कि heat energy is proportional to I square R T. बहुत लोगों को इसके अलावा भी एक और ट्रिक है जो पसंद आएगा, और वो हमारा ट्रिक है, आपने joule's law का आर टी आई टू पढ़ा क्या?
आपने joule's law का R T I two, right to information R T I two पढ़ा क्या? ये एक सेंटेंस आपने याद रखा है तो इसके ऊपर से भी आप joule's law को याद रख सकते हैं। जिनको ये वाला ट्रिक अच्छा लगे वो ये ट्रिक फॉलो करे, जिनको ये वाला ट्रिक अच्छा लगे वो दूसरा वाला ट्रिक है वो फॉलो करे और इसके आंसर को लिखे। नेक्स्ट सेक्शन है probability. क्या probability है कि ये क्वेश्चन आपके exam में आएगा, और वो है 10 में से 5.7। ये है probability इस क्वेश्चन की exam में आने की, और ये एक काफ़ी अच्छा नंबर है, तो इस क्वेश्चन को बिल्कुल ही मिस नहीं करना चाहिए, डेफिनेटली अच्छे से इसको प्रिपेयर करना चाहिए। उसके आगे वाला सेक्शन है ज़बरदस्त, और वो है question for you. ये है आपका question, what is Joule's law. दूसरा क्वेश्चन है how to remember Joule's law. और ये जो दोनों क्वेश्चन, इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आपको मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताने हैं। दोस्तों, कमेंट सेक्शन में लिखना क्यों ज़रूरी है? वो इसलिए ज़रूरी है क्योंकि वही एक मीडियम है आपके और मेरे बीच के कम्युनिकेशन का। जितना कम्युनिकेशन हमारा स्ट्रांग होगा उतनी ही आपके लिए और मेरे लिए ये जो लर्निंग है वो काफ़ी स्ट्रांग बन पाएंगी। तो डेफिनेटली मेरे साथ कम्युनिकेट कीजिए, मुझे कमेंट में इसका आंसर लिख के बताइए, कुछ आपका सुझाव है, कोई आपके सजेशन है वो भी नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, या तो कोई और वीडियो आप चाहते हैं, कोई और चीज़ आप सीखना चाहते हैं तो वो भी डेफिनेटली हमारे साथ कम्युनिकेट कीजिए, मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि आप क्या चाहते हैं और आप क्या सोचते हैं, तो वो हमारे और आपके ग्रोथ के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। जब तक आप हमारा अगला वीडियो नहीं देखते तब तक के लिए बाय।